देखो ये क्वेश्चन हमारे पास है, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, two fix points, a variable line P है ना, two fix point, a variable point P is chosen on straight line y equal to x, है ना, such that perimeter of triangle PAB is minimum, find coordinates of P। दो क्या कह रहे हैं, जैसे हमारे पास देखो एक वेरिएबल लाइन है, एक लाइन है देखो y बराबर x लाइन, देखो ये, ये देखो y बराबर x लाइन, देखो दो पॉइंट्स हैं, एक पॉइंट देखो है वन कॉमा टू, देखो यहाँ पर एक पॉइंट A है वन कॉमा टू, देखो जो दूसरा पॉइंट है minus two comma minus four, देखो ये minus two comma minus four देखो यहाँ कहीं आएगा, ध्यान दो, है ना, मतलब एक पॉइंट जो है वो लाइन के ऊपर है और एक पॉइंट देखो लाइन के नीचे है। ए क्या है देखो वन टू, क्योंकि देखो वन वन लाइन पर होगा, वन टू इसके ऊपर निकल जाएगा। इसी प्रकार देखो minus two minus two line पर होगा और माइनस टू माइनस फोर देखो इसके नीचे निकल जाएगा। अब देखो हमें करना क्या है, हमें एक पॉइंट P लेना है, है ना, एक पॉइंट P इस लाइन पर लेना है जिससे कि पी ए बी, जैसे मान लो हमने P पॉइंट यहां लिया, अब देखो ये एक triangle बनेगा, हमें इस triangle के है ना पेरीमीटर को मिनिमाइज करना है, इस triangle के पेरीमीटर को मिनिमाइज करना है, ठीक। देखो ऐसा है जैसे triangle का जो पेरीमीटर होगा, triangle का देखो जो पेरीमीटर होगा वो क्या होगा, देखो ध्यान दो, triangle का जो देखो पेरीमीटर होगा वो होगा P A plus P B plus A B. Perimeter का मतलब तीनों sides का सम। अब देखो ए बी तो फिक्स है, है ना, P A plus P B plus A B, A B distance तो वही रहेगी। अब हमें P A plus P B को क्या करना होगा, मिनिमाइज करना होगा, ध्यान दो, P A plus P B को हमें मिनिमाइज करना होगा। अब देखो मैंने बताया था कि पी ए और प्लस पी बी को मिनिमाइज करने का देखो मतलब ये हुआ, जैसे ये पॉइंट यहाँ पर ए था और मान लो यहाँ पर पॉइंट बी था, तो देखो पी ए और पी बी को मिनिमाइज करने का मतलब ये हुआ कि ये पी पॉइंट भी इसी स्ट्रेट लाइन पर होने चाहिए। ये मैंने पहले आपको समझाई थी बात कि पी ए और पी बी अगर मिनिमम होंगे तो ये पी पॉइंट इसी स्ट्रेट लाइन पर होना चाहिए। मतलब देखो एक्चुअली ये जो triangle है, ये triangle करीब करीब एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, क्योंकि triangle नहीं रहेगा। देखो जब P पॉइंट ए बी के ऊपर ही आ जाएगा, ये जब P पॉइंट इस लाइन के ऊपर ही आ जाएगा तो इसका मतलब देखो ये होगा कि ये triangle नहीं रहेगा, ये एक्चुअली एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, तभी इसकी वैल्यू, तभी इसका पेरीमीटर मिनिमम हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा, है ना। क्योंकि हमें P A plus P B को मिनिमाइज करना, और ये मैंने आपको बताया था कि P A plus P B तभी मिनिमम होंगे जब ये P पॉइंट उसी लाइन पर आ जाए जिस पर ए बी है, मतलब P पॉइंट ए बी और इस लाइन का हो जाए पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। ये बात मैंने आपको समझाई थी पहले भी, ठीक है। तो अब देखो हमें क्या करना है, हमें P चाहिए, P मतलब ए बी, देखो ये लाइन थी y बराबर x और देखो ये A था ये B था, A क्या था बोलो वन कॉमा टू, और देखो B क्या था, B था माइनस टू माइनस फोर। तो अगर हमें P पॉइंट चाहिए तो देखो ये जो P पॉइंट है ये y बराबर x लाइन पर भी होगा और A भी पर भी होगा, है ना। जो P पॉइंट है ये y equal to x line पे भी होगा और ए बी लाइन पर भी होगा, तभी triangle ए पी बी का पेरीमीटर मिनिमम हो पाएगा। अब देखो P क्या हुआ, P हुआ इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। देखो जैसे ये पॉइंट A है वन कॉमा टू और देखो ये पॉइंट B है माइनस टू माइनस फोर। अब जैसे मान लिया ये एक्स वन वाई वन है और ये एक्स टू वाई टू है, इसका इक्वेशन निकालो तो y माइनस वाई वन बराबर y two minus y one upon x two minus x one और x माइनस एक्स वन, है ना। हमने क्या किया, देखो ए बी लाइन का इक्वेशन निकाला, ठीक है, क्योंकि हमें P पॉइंट चाहिए, P पॉइंट चाहिए तो मतलब ए बी लाइन और y बराबर x लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, क्योंकि triangle ए पी बी का पेरीमीटर मिनिमम तभी होगा जब ये P पॉइंट इस लाइन पर आ जाए। क्यों ऐसा है? क्योंकि देखो ए बी तो फिक्स है, पेरीमीटर का मतलब तीनों sides का सम, और A और B तो अपनी जगह फिक्स है, उनकी लेंथ तो फिक्स है। अब हमें P A plus P B को मिनिमाइज करना है, तो P A plus P B minimum तभी होंगे जब P पॉइंट इसी लाइन पर आ जाए और वो इस पर भी आ जाए, ठीक है, मतलब P पॉइंट इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो जाए। देखो अब हम ए बी लाइन का इक्वेशन निकाल रहे हैं, एक पॉइंट ए मालूम है, एक बी मालूम है, दो पॉइंट्स मालूम होते हैं तो ये लाइन के इक्वेशन को निकालने का फार्मूला होता है, ठीक। देखो y माइनस टू बराबर वाई टू मतलब minus four minus two upon x two minus two minus one और x माइनस एक्स वन। देखो ये हो गया y माइनस टू बराबर, देखो ये क्या हो गया minus six upon minus three, तो टू हो गया।
और x माइनस वन। देखो यहाँ से क्या मिल गया, y माइनस टू बराबर टू एक्स माइनस टू। देखो ये हो गया y बराबर टू एक्स। तो एक्चुअली P पॉइंट क्या हुआ, P पॉइंट हुआ y बराबर टू एक्स और y बराबर x का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, है ना। P पॉइंट क्या होगा, y बराबर x लाइन और y बराबर टू एक्स लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। अब हमें इन दो लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, तो क्या करें, देखो ऐसे लिखें y माइनस टू एक्स बराबर जीरो और y माइनस एक्स बराबर जीरो, इसमें से इसको माइनस कर दें, माइनस प्लस, देखो ये कैंसिल, तो माइनस एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो। एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो y बराबर भी क्या आ जाएगा जीरो, मतलब देखो p पॉइंट एक्चुअली आ गया जीरो कॉमा जीरो। हमें क्या चाहिए था, हमें इन दो लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए था। तो कैसे करना है, इसमें से इसे माइनस कर दिया, x की वैल्यू जीरो आ गई, x को जीरो पुट कर दिया, y जीरो आ गया, तो ये पॉइंट आ गया जीरो कॉमा जीरो। यही हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो गया। ठीक है, लिखो बच्चों ध्यान से।